अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि एक अभी हम लोगों ने कुछ दिनों से एक सिलसिला चलाया हुआ है कि पुरानी पुरानी फ़िल्मों के ना हवाले से बात की जाए। जैसे मैंने अपनी पुरानी, जब मैं छोटे छोटे रोल करती थी और उनके हवाले से आप लोगों से बात की जाए। एक मेरी फ़िल्म थी पंजाबी एंड सराइकी, Rabb Da Roop, जिसके फ़िल्म साज और हदायतकार InayatHussainbhatti साहब थे और उसमें हीरोइन थी खानम बेगम। और मैंने उसमें भी ना छोटी सी अलाउद्दीन, पापा अलाउद्दीन बड़ा नाम था उनका, बहुत बड़े फ़नकार थे वो, उनकी मैं बेटी का रोल करती हूँ उसमें और बड़ा प्यारा उसमें मेरा करेक्टर होता है। और उस दौर में भी वो फ़िल्म जो थी ना बड़ी अच्छी, क्योंकि उस वक्त भट्टी प्रोडक्शन का बहुत बड़ा नाम था, उनकी प्रोडक्शन में कोई चला जाता था तो कहते थे हिट है। जब ये होता था आलम के किसी अच्छी प्रोडक्शन में आप एक सीन भी कर लेना, जैसे हसन तारिक साहब, बड़े बड़े डायरेक्टर, उन उनके एक सीन से भी एक्टर निकल जाता था। भट्टी प्रोडक्शन का भी यही कैफियत थी उस दौर में कि वहाँ पे बड़ा नाम होता था, रानी बेगम, सलोनी बेगम, पता नहीं कौन कौन सी हीरोइन उनके साथ काम करती थी। तो उनकी मैंने वो फ़िल्म की Rabb Da Roop, और मुझे पापा अलाउद्दीन के सब के साथ काम करने का मौका मिला। इस मामले में बड़ी खुश नसीब रही कि मैंने आगा तालिश साहब, अलाउद्दीन साहब, असलम परवेज़ साहब, जितने सीनियर लोग, बड़े लोग, बड़े स्टार, उनके साथ मुझे बहुत मौके मिले काम करने का। तो मुझे आज भी याद है कि मैं सेट पे शूटिंग कर रही थी तो मैंने सराइकी में एक डायलॉग बोला, मेको डस मेरी रानी ते को थी क्या मालूम थींदा है तेरे ढिड विच कोई पीड़ थी गई है, पर तू घबरा ना, मैं हुनी मुंशी बाबा को डसनी आं। बाबा बाबा मेरी रानी के ढिड विच डाढी पीड़ थी गई है। तो पापा अलाउद्दीन होते हैं वो, उनकी मैं बेटी होती हूँ, तो वो आगे से जैसे भी सराइकी का जवाब देते। तो दोस्तों वो भी एक अपना मज़ा था और ये बड़ा अच्छा लगा मुझे कि मैं एक टाइप की फ़िल्म में काम नहीं करती थी कि खाली अगर मैं उर्दू की स्टार हूँ तो उर्दू में करूँ, पंजाबी की हूँ तो पंजाबी में करूँ। मैंने उर्दू, पंजाबी, पश्तो, सराइकी, सिंधी, हर ज़ुबान की फ़िल्म में काम किया और ये मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, क्योंकि फ़नकार को तो काम करना है, परफॉर्म करना है, एक्सप्रेशन देना है, उसको ज़ुबान से कोई नहीं। अगर पश्तो फिल्म में काम करते हैं तो वो डब करवा लेते हैं, और वैसे मुझे पश्तो भी आती है। पश्तो में देखो रा शमाना चेउस के, यानी इधर आओ चाय पियोगे, और स्ता डेरा को लेदा, यानी आपका हंसना मुझे बहुत अच्छा लगता है जी। ये थी पश्तो और उससे पहले सराइकी, और इसी तरह हर ज़ुबान की फ़िल्म में काम करते करते इतना एक्सपीरियंस हो गया कि क्योंकि इंसान जब काम करता है, उसकी अदायगी जो होती है, उसका बोलना, उसके आइज़ एक्सप्रेशन, उसका फेस एक्सप्रेशन, ये बहुत बड़ी बात होती है। और हर बंदा जो है ना वो एक्टर नहीं होता, एक्टर है या नहीं है, दो बातों में मतलब एक बात है। क्योंकि अगर हर बंदा एक्टर होता तो मैं ये समझती हूँ कि सारे एक्टर ही होते, कोई मज़दूर ना होता, कोई कुक ना होता, कोई दर्जी ना होता, कोई कुछ ना। तो ये भी अल्लाह ताला की देन है। जो एक्टर है वो वाकई एक्टर है और जो गुलूकार है वो वाकई गुलूकार है। हर बंदा अपने काम का मास्टर है, चाहे मास्टर है, टेलर मास्टर है, वो अपने हिसाब से कपड़े बनाता है, मज़दूर है वो अपने हिसाब से, यानी ये अल्लाह की दी हुई चीज़ें हैं। और वाकई जो असल एक्टर होता है वो असल ही होता है, उसे कहीं भी खड़ा कर दिया जाए वो अपने फ़न का बादशाह होता है। और इसी तरह डायरेक्टर होता है, वो जो डायरेक्शन करता है वो एक्टर नहीं होता, वो अपनी डायरेक्शन में माहिर रखता है। और इसी तरह आर्टिस्ट, सिंगर, सब तबके में अपना अपना एक मुकाम रखा जाता है। तो दोस्तों <clears throat> हम लोग हमेशा से हर मौजू पे बात करते हैं, हर पुरानी फ़िल्म से, यानी मैंने कभी ये नहीं छुपाया कि जी मैं डायरेक्ट हीरोइन आई हूँ। मैंने हमेशा आप लोगों को ये बताया कि मैंने छोटे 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 किरदार किए। उससे ये हुआ कि मैं छोटा छोटा काम करते करते मेरा माशाल्लाह इतना एक्सपीरियंस हो गया कि मुझे बड़ा करेक्टर भी छोटा लगता था। कि मुझे अनोखा दाज आप मेरी देखें, बहुत बड़ा उसमें मुझे करेक्टर मिला जिसमें सुल्तान रईस साहब, वहीद मुराद साहब, सबिया खानम, इलियास कश्मीरी, सब दुनिया की बड़ी कास्ट, आसिया बेगम। तो जब मैं छोटे छोटे काम करते करते मेरे में इतना कॉन्फिडेंस आ गया था कि मैंने बड़े फ़नकारों के साथ, बड़ी कहानी, बड़े डायरेक्टर के साथ बड़े इत्मीनान से मैंने काम किया। क्योंकि ये जब छोटा छोटा बंदा काम करता है तो उसमें कभी ये ना समझे कि इंसल्ट है या बेइज्जती है। बंदे को एक्सपीरियंस हासिल करना चाहिए और सीखना चाहिए। और जो बंदा छोटे से बड़ा होता है ना तो वो ज़्यादा देर अपने मुकाम पे रहता है। जो एकदम आता है एकदम चला जाता है। लिहाजा हमेशा अपने आप को ये समझना चाहिए कि नहीं यार, इसमें बेइज्जती नहीं है, अगर हम छोटा करेक्टर करते हैं तो कल को हमें बड़ा भी मिलेगा। तो मेरी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस या मेरा तजर्बा या मेरा जितना भी भाग दौड़ चलती आई, तो आज माशाल्लाह मैं इस मुकाम पे हूँ कि मुझे अच्छा लगता है। मुझे अपनी पुरानी यादें, वो पुरानी फ़िल्में, वो लोग आ, सब मुझे याद हैं और उन पे मैं हमेशा कोई ना कोई तबसरा करती हूँ, उनका ज़िक्र करती हूँ। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं जिन जिन डायरेक्टरों के साथ मैंने काम किया, उनके मेरे लिए क्या कमेंट्स थे।
जब मैं नहीं आई, फिर जब मैंने काम किया, मैंने अपने आप को मनवाया, तो फिर उनके क्या कमेंट्स थे। तो ये वक्त के साथ साथ हर बंदे के कमेंट्स चेंज होते रहते हैं, हर बंदे की ज़िंदगी चेंज होती रहती है। लिहाजा अब मैं जो आपके सामने आज बैठी हूँ, ये आज से तीस साल पहले तो मेरा ख्याल है ऐसा मुझे एक्सपीरियंस भी नहीं था, लेकिन आज मैं अपने वीडियो में अपने Durdana Rehman Official के चैनल से मैं आप लोगों को बहुत सारी बातें बताती हूँ और आपको अच्छा भी लगता है कि मैं आपके साथ पुरानी बातें डिस्कस करती हूँ या पुराने लोगों की बातें करती हूँ या पुराने एक्टरों को आपके साथ डिस्कस करती हूँ और आप लोग अप्रिशिएट करते हैं। आपकी मोहब्बतें, आपका प्यार करना, आपकी ये सारी बातें जो हैं उसमें मुझ में बहुत कॉन्फिडेंस आता है और मैं खुशी से इंटरव्यू करती हूँ। अगर मुझे कोई आर्टिस्ट मिलता है मैं उसका इंटरव्यू कर लेती हूँ, या मुझे कोई सिंगर मिले मैं उसका इंटरव्यू कर लेती हूँ, वरना मैं अपना तो फिर अपनी ज़िंदगी के बारे में आपको बताती रहती हूँ। तो बाकी अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और मुझे भी अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, सेहत दे, और जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं आप लोगों के सामने आती रहूँ, इसी तरह बातें करती रहूँ, आप सुनते रहें, आपके कमेंट्स मैं देखती हूँ, बड़ा अच्छा लगता है। फिर मुझे यकीन होता है कि आप मुझे पसंद करते हैं। बहुत शुक्रिया। आपकी Durdana Rehman। मिलते हैं किसी अगले प्रोग्राम के साथ।